जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग इस चैनल पे हमारे द्वारा भारत की राज्य व्यवस्था पढ़ाई जा रही है, जिसी के तहत हम लोग भारतीय संविधान के भाग पाँच, जिसके अंतर्गत मैंने बताया था कि संघ सरकार हम लोग पढ़ रहे हैं, संघ सरकार, और संघ सरकार के अंतर्गत हम लोग इस समय राष्ट्रपति पढ़ रहे हैं और इससे जुड़ी चीज़ें पढ़ रहे हैं। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। लास्ट वीडियो में मैंने आपको पांच, मैंने आपको चार तरह के बिल बताए थे। एक साधारण बिल, एक मनी बिल जिसको धन विधेयक बोलते हैं, एक वित्त विधेयक और एक संविधान संशोधन विधेयक। आज हम साधारण विधेयक को जो है विस्तार से बताते हैं। जो हमारा साधारण विधेयक आता है आर्टिकल 107 के अंतर्गत, आर्टिकल 107। अब देखते हैं, देखना साधारण विधेयक क्या होता है। यह किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, पहले पहले किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तो ये हो गया आपका लोकसभा या राज्यसभा, यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया। अब क्या हुआ, अब यह जो है यहाँ से पास होगा, यहाँ से पास होगा, पास हुआ, अब दूसरे सदन में गया, ये हो गया हमारा प्रथम सदन। फिर वो प्रथम सदन में कुछ भी हो सकता है। ये हो गया हमारा दूसरा सदन, जिसमें हम लोकसभा या राज्यसभा को ले सकते हैं। अगर यहाँ लोकसभा में है तो यहाँ राज्यसभा हो जाएगा, यहाँ राज्यसभा है तो यहाँ लोकसभा हो जाएगा। तो दूसरे सदन में आ गया। अब दूसरा सदन क्या हो सकता है देखना, या तो यह तुरंत पास कर सकता है या तो होल्ड कर सकता है, रोक सकता है, होल्ड कर सकता है। कितने दिन तक? तो मैक्सिमम छः मंथ तक, मैक्सिमम छः मंथ तक। अगर छः मंथ से ज़्यादा होल्ड करता है तो ऐसा मान लिया जाएगा कि इसमें विवाद उत्पन्न हो गया, विवाद, कॉन्फ्लिक्ट।
अब क्या होगा, मैंने बताया कि पहले पहले सदन में प्रस्तुत किया जाएगा, वहाँ से पास हुआ। अच्छा देखना, यह जो है साधारण बहुमत से पास किया जाता है, साधारण बहुमत से। पहले सदन में पास हुआ, अब यह कहाँ आएगा, दूसरे सदन में आएगा। दूसरा सदन का पहला कंडीशन हो सकता है कि यह पास कर दे, हो सकता है इसको रोक के रखे, और अगर यह बिल छः महीने तक रुक गया, छः महीने से जैसे भी एक दिन ज़्यादा हुआ, ऐसा मान लिया जाएगा कि इस बिल पे विवाद उत्पन्न हो गया है। अब इसके लिए बुलाया जाएगा ज्वाइंट सेशन। ज्वाइंट सेशन जो हमारा अनुच्छेद 108 में दिया गया है। ज्वाइंट सेशन किसके सलाह पे बुलाई जाती है? तो राष्ट्रपति के सलाह पे। अच्छा देखना क्या होता है, जैसे सपोज करो आ, अभी उसको वहाँ से यहीं रोक देते हैं, आगे एक बार देख लेते हैं। जैसे मान लो कि ये लोकसभा है, लोकसभा में कोई बिल इंट्रोड्यूस हो रहा है तो इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का लोकसभा का स्पीकर करता है, या कह सकते हैं लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का अध्यक्ष। अगर यह नहीं है तो उपाध्यक्ष, ये हो गया, या तो अध्यक्ष या तो उपाध्यक्ष। राज्यसभा की बात देख लेते हैं। राज्यसभा में कौन करता है? तो इसकी जो सभापति होता है वो होता है उपराष्ट्रपति, या पदेन सभापति होता है। ठीक है, उपराष्ट्रपति जो है पदेन सभापति होता है। ये हो गया कौन सा? सभापति। अब अगर देखते हैं उपसभापति, तो उपसभापति जो है राज्यसभा में किसी भी मेंबर को बनाया जा सकता है, एक उप जो है उपसभापति। लेकिन सभापति जो होगा ये पदेन सभापति, पदेन होता है कौन? उपराष्ट्रपति जो है सभापति के पद पे।
अब देखना क्या होता है। अब हमने देखा ये दोनों तो सिचुएशन है, यहाँ बिल पास हुआ, अगर यहाँ के अटक गया तो मान लो अगर ज्वाइंट सेशन राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया गया, राष्ट्रपति की सलाह पे ज्वाइंट सेशन बुलाया गया, तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि अब लोकसभा और राज्यसभा एक साथ बैठेंगे, यहाँ और नहीं रहेगा, यहाँ हम करते हैं दोनों, लोकसभा और राज्यसभा, या नहीं और, अब दोनों एक साथ बैठ रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात ये आती है कि अब अध्यक्षता कौन करेगा, या सीक्वेंस वाइज बताया जाए। जैसे यहाँ था अगर अध्यक्ष नहीं है तो उपाध्यक्ष करता है, राज्यसभा में अगर सभापति नहीं है तो उपसभापति ने वो करता है, अगर दोनों नहीं है तो कोई सीनियर मेंबर करता है। अब यहाँ देख लेते हैं, तो सबसे पहले यहाँ जो प्रेफरेंस दिया जाता है वो दिया जाता है लोकसभा, लोकसभा के अध्यक्ष को। अगर यह नहीं है तो उपाध्यक्ष को, अगर ये भी नहीं है तो उपसभापति को। इन तीनों लोगों को यहाँ की अध्यक्षता का पद दिया जाता है। अब बात आती है कि जो हमारे उपराष्ट्रपति होते हैं, जो राज्यसभा का सभापति होता है, वह क्यों नहीं अध्यक्षता कर सकता? तो देखना, पहले नंबर वह किसी का मेंबर नहीं होता। दूसरी बात जो है, वह जो है किसी सभा का मेंबर नहीं होता, पहली बात हो गया। दूसरी बात, वह केवल राज्यसभा का जो है सभापति का जो है पदेन होता है, वह ज्वाइंट सेशन में भाग नहीं ले सकता है। इसीलिए इन तीनों को जो है यहाँ की अध्यक्षता करने की जो है शक्ति दी गई है। अगर ये तीन भी नहीं है तो ऐसा नहीं है कि सभापति को दिया जाएगा। सभापति किसी भी तरीके से, सभापति या राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति किसी भी तरीके से जो है ज्वाइंट सेशन में भाग नहीं लेंगे। अब देखना, अब बात कहाँ की अटकती है, ये तो चलो सबको सही रहा। अब बात अटकती है कि भैया हमारे जो है, मैंने देखा कि जो है, जो हमारा साधारण विधेयक होता है, इसके लिए जो है साधारण बहुमत से जो है बिल पास किया जाता है। तो बात आई कि पाँच सौ तिरालीस तो जो है हमारे लोकसभा के जो है मेंबर हैं, और यहाँ हो गए राज्यसभा के दो सौ दो सौ पैंतालीस। टोटल अगर जोड़ लिया जाए तो आगे हमारे चार चार आठ और पाँच दो सात, सात सौ अठासी डिवाइड बाई टू। तो ये हमारा हो गया तीन, उसके बाद हमारा हमारा हो गया नौ, उसके बाद हो गया चार, तीन सौ चौरानवे। तो अगर जो है हमारे किसी भी मतलब अगर मान लो किसी भी बहुमत पार्टी का जो है अगर लोकसभा में बहुमत है तो मान के चलो कि दो अस्सी, दो सौ बयासी तो होगा ही होगा, सॉरी दो सौ बयासी नहीं, एक मिनट, दो सौ बहत्तर, दो सौ बहत्तर तो होगा होगा, प्लस अगर सौ सीट भी उसके पास वहाँ का होता है तो लगभग तीन सौ बहत्तर हो जाता है। और किसी ना किसी तरीके से जो है लोकसभा का जो है वहाँ पे हमेशा जो है पल्ला भारी रहेगा। इसीलिए ऐसा माना जाता है कि अगर ज्वाइंट सेशन हो रहा है तो लोकसभा बिल पास करवा ही लेगा। अब देखते हैं अभी तक जो है कितने ज्वाइंट सेशन हुए हैं। तो कुल ज्वाइंट सेशन, तो सबसे पहला जो हुआ था यह हुआ था दहेज दहेज प्रतिषेध अधिनियम। अधिनियम 1961। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि पहली बार जो है ज्वाइंट सेशन कब हुआ था। दूसरा जो हुआ था हमारा वो हुआ था बैंकिंग बैंकिंग आयोग अधिनियम, ये हुआ था 1978 में आया था ये, जनता सरकार के शासनकाल में। तीसरा आया था हमारा पोटा, जो आया था हमारा 2002 में, जिसको कहते हैं prevention prevention of terror act 2002। और इसको बाद में जो है, इस पे तो ज्वाइंट सेशन हुआ था, बाद में इसको जो है 2005 में इसको ख़त्म ही कर दिया गया था पोटा को। लेकिन इन तीनों पे जो है अभी तक ज्वाइंट सेशन हुआ है। सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि बार बार पूछा जाता है कि सबसे पहले ज्वाइंट सेशन कब हुआ। अब देखना, ज्वाइंट सेशन केवल और केवल जो है साधारण विधेयक पर ही आ सकता है।
देखना, ज्वाइंट सेशन जो है केवल और केवल जो है साधारण विधेयक पे ही आ सकता है, कभी भी धन विधेयक पे नहीं आता है, क्योंकि धन विधेयक पर जो है राज्यसभा को चौदह दिन का टाइम दिया जाता है। अगर चौदह दिन के अंदर ये कुछ जवाब नहीं देते या कोई राय नहीं देते हैं तो अपने आप जो है चौदह यहाँ पास मान लिया जाता है, तो धन विधेयक तो भूल ही जाओ। अब बात आती है जो है आ, संविधान संशोधन की, तो ये तो आएगा ही नहीं संविधान संशोधन का जो है इसके अंतर्गत संविधान संशोधन की। तो ये रहा हमारा जो है साधारण विधेयक। अच्छा देखना, साधारण विधेयक का अगर यहाँ जैसे यहाँ दोनों सदन में अगर जो है बिल कोई भेजा जा रहा है, यहाँ पे ये दोनों सदन में बिल भेजा जा रहा है, तो यहाँ जो है दोनों सदन के पास इक्वल पावर होता है, equal power of both house, दोनों सदन के पास इक्वल पावर होता है, इसीलिए दोनों सदन यहाँ खुश रहते हैं। ये रहा हमारा साधारण विधेयक। अब देखते हैं हमारा आता है धन विधेयक, मनी बिल, जो हमारा अनुच्छेद 110 के अंतर्गत आता है, अनुच्छेद 110 के अंतर्गत। अनुच्छेद बहुत ही इंपॉर्टेंट है मनी बिल का, जॉइंट सेशन का तो जरूर ही जरूर पूछा जाता है, चाहे साधारण विधेयक का पूछे चाहे ना पूछे। अच्छा देखना, मनी बिल कौन डिसाइड करता है कि यह मनी बिल है? तो लोकसभा का जो है अध्यक्ष या लोकसभा का स्पीकर। किसी बिल को यह बताया जाता है स्पीकर द्वारा कि यह धन विधेयक है कि नहीं है। अब क्या हुआ देखना, कोई मनी बिल कैसे पता लगा? वह स्पीकर बताया कि यह चीज जो है यह मनी बिल है, मनी बिल है, ठीक है, ये डिसाइड हुआ। अब क्या हुआ, यह डिसाइड होने के बाद में अब राष्ट्रपति की सिफारिश पे सबसे पहले इसको लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। तो जो है देखना, ये हमारे राष्ट्रपति साहब हैं, राष्ट्रपति साहब हैं, इन्होंने सिफारिश किया, ठीक है, या कह सकते हैं कि पहले इनके सिग्नेचर के बाद ही जो है इंट्रोड्यूस किया जाता है कहाँ पे, तो यह किया जाता है लोकसभा में।
लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया। अब क्या हुआ, लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया और यहाँ पास किया गया मनी बिल को। अच्छा देखना, अगर मनी बिल पास नहीं होता है तो सरकार गिर जाती है, याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनी बिल अगर नहीं पास करते तो सरकार गिर जाती है। फिर आया हमारे राज्यसभा में, राज्यसभा के पास क्या ऑप्शन बनता है, या तो कोई सुझाव दे, सुझाव दे, या तो वैसे के वैसे रहने दे, नहीं तो अगर मैक्सिमम चौदह दिन जो है होल्ड, अगर चौदह दिन अगर ये होल्ड कर लिया था तो ऐसा मान लिया जाता है कि यह पास हो गया। अगर चौदह दिन के बाद यह जो है वापस नहीं करता तो ऐसा मान लिया जाता है कि यहाँ से पास हो गया। मान लिया जाता है कि राज्यसभा इसे स्वीकार कर लिया है। ऐसा समझ में? तो ये हो गया हमारा मनी बिल। अब देखना हमारे जो फंड होते हैं वो रखे कहाँ जाते हैं। देखना सबसे पहले हमारा देखते होंगे संचित फंड बोला जाता है, संचित निधि, संचित निधि या consolidated fund of India, Bharat की संचित निधि, यहाँ भारत लिख लेना, ठीक है, भारत की संचित निधि। यह आता है हमारा अनुच्छेद दो सौ, दो सौ छाछठ के पहले के अंतर्गत, दो सौ, अनुच्छेद दो सौ छाछठ के अंतर्गत कह सकते हैं। यह जो है इसका जो नियंत्रण रखती है वो कौन रखता है, तो उसका नियंत्रण पार्लियामेंट रखती है, इसका नियंत्रण पार्लियामेंट द्वारा रखा जाता है। जो दूसरा फंड होता है वो होता है आकस्मिक फंड, आकस्मिक फंड जिसको बोलते हैं कॉन्टीजेंसी, Contingency fund of India. इसमें कम से कम 500 करोड़ रखना जरूरी है हमेशा। यह जो है प्रेसिडेंट के जो है निगरानी में रहता है, यह जो इस पे हक जो है वो प्रेसिडेंट का होता है। जैसे मान लो कोई इमरजेंसी कार्य पड़ गया, सूखा, बाढ़ इत्यादि, तो यहाँ पे यूज किया जाता है। यह आता हमारे अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत। अब तीसरा फंड देखते हैं, तो तीसरा हमारा पब्लिक अकाउंट फंड, जिसको लोक निधि बोलते हैं, पब्लिक लोक निधि। यह हमारा अनुच्छेद दो सौ छाछठ के दूसरे के अंतर्गत आता है और इसका जो नियंत्रण करता है वो वित्त सचिव करता है, वित्त सचिव। ये हमारे तीन प्रकार के फंड होते हैं। अच्छा, जो संचित निधि के अंतर्गत आता है, जैसे मान लो कहीं से टैक्स लिया गया, उधार लिया गया, ये सभी प्रकार के जो धन होते हैं वो हमारे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में सबमिट किए जाते हैं। आप देखे होंगे राष्ट्रपति के, उपराष्ट्रपति के जो है, लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं, इन सबको जो सैलरी दिया जाता है, या फिर जो हमारे न्यायाधीश होते हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के, इन सभी को जो सैलरी दिया जाता है वो कहाँ दिया जाता है, तो वो भारत के संचित निधि से दिया जाता है। तो ये था हमारा मनी बिल। अब इसके बाद आता हमारा फाइनेंस बिल, ये या कह सकते हैं वित्त विधेयक। ये हम कल करेंगे, नहीं वीडियो बहुत बड़ा।